29 अप्रेल से शुरू हो रही केदारनाथ यात्रा में पैदल मार्ग से धाम पहुचने वाले देश विदेश के श्रद्धालूओं को इस बार मसाज सेंटर की सुविधा भी मिलेगी जहां पैर हाथ में दर्ध होने पर यात्रियों को सेख के साथ मसाज भी दी जाएगी परिटन विभाग के माध्यम से गौरी कुंट के दारनाथ पैदल मार्ग पर प्रारमभिक चरण में साथ स्थानों पर मसाज सेंटर का संचालन किया जाएगा जिला परिटन अधिकारी सुशील नौटियाल ने बताया कि पहली बार यात्रा मार्ग पर श्रण धालूओं को यह सुविधा मिलेगी सेंटर के संचालन के लिए इच्छुक युवा वीर चंद्रसिंग गर्वाली स्वरोजगार योजना के जरिये रिंप्राप्त कर सकते हैं बताया कि इस सुविधा से यात्रा पर आने वाले बुजूर्ग जरूरत मंदों को मदद मिलेगी अगर आप बदरिनात के दारनात धाम में पूजा के लिए आज ही बुकिंग करना चाहते हैं तो यह ख़बर आपके लिए है मंदिर समिती ने के दारनात और बदरिनात यात्रा की ऑनलाइन बुकिंग के लिए अपनी वेबसाइट www.gov.in समिती के अध्यक्ष मोहन प्रसाद थपलियाल ने बताया कि देश विदेश के श्रद्धालु आगामी अप्रेल से नवंबर माह तक संचालित चारधाम यात्रा में बदरिनात और के दारनात में पूजा अर्चना